तो भाई multan में अभी इतनी सर्दी आई नहीं थी, लेकिन हमें Sabir Soup की रिकमेंडेशन बहुत आ चुकी थी, तो हमने सोचा आज Sabir Soup पे जाके इनका chicken soup ट्राई करते हैं। तो फिर क्या, हमने निकाली बाइक और पहुंच गए सीधा Sabir Soup पर, जिसकी लोकेशन है रशीदाबाद ग्राउंड के बिल्कुल सामने।
तकरीबन 18 या 19 साल हो गए, 20 साल। सर्दियों में सूप होता है, गर्मियों में शरबत होता है। ये रशीदाबाद गरासी प्लाट के सामने रिवाड़ी मोहल्ला। एक दफ़ा आएँ, ज़रूर ट्राई करें।
तो मैंने ऑर्डर किया इनका chicken corn soup का एक बड़ा बाउल, जिसकी कीमत थी 150 रुपए। तो भाई सबसे पहले बाउल में ऐड किया boil chicken, then boil egg, फिर उसके बाद ऐड किया सिरका, सोया सॉस और चिली सॉस, और एंड पे ऐड किया इसके अंदर chicken corn soup. और इस तरह ये हमारा chicken corn soup का बाउल रेडी हो चुका था। और यार ये गर्मा गर्म सूप पीते ही तुम्हारे अंदर की सर्दी मिनटों में भाग जाएगी और तुम्हारे दिल से एक ही आवाज़ आएगी,
स्वाद आ गया यार।